मैं यहां से clear कर देता हूँ कि मैं भी कोई दूद का दुला नहीं हूँ I'm very clear about it, अगर मैं तुमसे कहूँ कि नहीं यह बहुत गंदी बात है, यह गलत बात है, नहीं करना चाहिए तो ऐसा नहीं है इसमें कोई बुरी बात नहीं है It's nothing wrong in it, boyfriend और girlfriend यह जो distraction होता है जो आप बड़े हो रहे हो, ऐसे हार्मोन्स उपर वाला जनरेट करके दे रहा है तो तुम और मैं क्या कर लेंगे समझ में रहा है, यह हार्मोन्स जनरेट करके, यह feeling जनरेट करके कौन दे रहा है उपरवाला, जब उपरवाला खुदी आप में वो हार्मोन डाल रहा है, तो उसमें तुम और मैं क्या कर लेंगे, पहली बात तो यह है, ठीक है, पर आपको कहीं कहीं आपको टीज भी करता है उपरवाला, देखता है कि इसमें हार्मोन डालेंगे, तो यह डिस्ट्रैक्ट हो तो कोई गलत बात नहीं है यह अट्राक्शन कोई बुरी बात नहीं होता है अच्छी बात है इवन अपोजे जैंडर से अट्राक्शन हो रहा है इसका मतलब सब्कुछ ठीक थाक है मादा लाडला विगड़ा नहीं है तो यह आपकी टेस्टिंग भी होती है जिस एज में आप attend çık iOLL간 पड़ों करता है कि हाँ लडगों की तरफ अट्रेक्ष्टर गर्लड़कों की तरफ अट्रेक्षा होँ इसका मतलब सब ठीक थाक है मतलब वो attraction है, सब कुछ ठीक ठाक है, मादा लाडला बिगड़ नहीं है, लड़कों का लड़कों से attraction नहीं है, लड़कियों का लड़कियों से attraction नहीं है, unnatural attraction नहीं है, that's good, that's a sign of good thing, it's not a bad thing, ठीक है?